अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ ruqaya, आप देख रहे हैं pyari ruqaya ka kitchen। आज मैं आपके साथ bakerysty का pineapple cake की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। pineapple cake का स्पॉन्ज इतना सॉफ्ट बेकरी में कैसे होता है, उसे किस चीज़ से सोक किया जाता है कि वो अगर दो दिन भी पड़ा रहे तो वो इतना ज़्यादा मॉइस्ट और सॉफ्ट होता है। तो क्या इतना बड़ा cake दो पाउंड का कैसे बन सकता है, कौन सा मोल्ड यूज़ करना है, ऊपर टॉपिंग पे क्या यूज़ किया है, क्रीम कितनी कम कैसे यूज़ होगी, सारी पॉइंट्स और डिटेल रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और स्पॉन्ज इतना सुपर सॉफ्ट कैसे बना है, क्रीम कितनी यूज़ हुई है, सारी डिटेल मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस बहन ने मुझे कमेंट किया था कि आप ही मुझे डेढ़ पाउंड की cake की रेसिपी दे दें, तो उनके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रेसिपी लिख दी है। लेकिन ये वाला जो cake है pineapple cake, इसे मैं दो पाउंड का बना रही हूँ। ठीक है, ऑयल से ग्रीस किया, वन tble spon meda लगाया और उसको डस्ट ऑफ कर दिया। एक्स्ट्रा मैदा जो, जो था ना वो हमने डस्ट ऑफ कर लिया है, मतलब जो एक्स्ट्रा मैदा था वो हमने निकाल दिया है। उसके बाद मोल्ड रेडी हो गया। पतीले को मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्रीहीट करने के लिए मैंने रख दिया था। उसके बाद मैं यहाँ पर एक बाउल ले लिया है। बाउल बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। इसके अंदर मैं यहाँ पर चार अंडे ऐड कर रही हूँ। ठीक है, अंडे अगर छोटे साइज़ के होंगे तो आपने पाँच भी ऐड कर देने हैं, वरना चार, और बड़े साइज़ के हैं तो तीन अंडे भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से बीट करेंगे। यहाँ पर मैंने ले लिया है हंड्रेड ग्राम जो हमारे पास है पाउडर शुगर, घर की नॉर्मल दानेदार चीनी को ग्राइंड किया हुआ है। फ्यू ड्रॉप्स vanilla essnc के हैं, वो मैंने ऐड कर दिया है। थोड़ा सा एक दो ड्रॉप लेमन essnc का भी ऐड किया है। ठीक है, तो हमने यहाँ पर जो है ना, वो मैंने 180 ग्राम का कप लिया था, उसमें से four table spoon powder sugar निकाल दी थी, तो मैंने यहाँ पर हंड्रेड ग्राम जो है पाउडर शुगर का ऐड किया है।
हंड्रेड ग्राम है ना,
अच्छे से बीट करेंगे। यहाँ पर बीट हमने करना है तकरीबन seven to eight minute. Full speed पे हमने रखना है, डायरेक्ट फुल स्पीड पे हमने रखना है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने मैदा ले लिया है। मैदा भी हमने ले लिया है हंड्रेड ग्राम। एक कप मैदा लेना है, उसमें से फोर tble spon रिमूव कर देना है। आपने वन एटी ग्राम वाला कप होगा। ठीक है, उसके बाद मैंने one teaspoon baking powder add किया। मैदे को दो बार अच्छे से छाना हुआ था। उसके बाद जब baking powder ऐड करेंगे तब भी मैदे को अच्छे से छान लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने हल्के हाथ से स्पैचुला से फोल्ड करते जाना है। अच्छी तरह फोल्ड थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे। उसके साथ हमने वन थर्ड कप जो है ना वो ऑयल का ऐड करना है। ऑयल का cake जो है ना बेकरीज़ में अक्सर बहुत ज़्यादा जो है ना वो इसका हमने ऐड करने का मकसद ये होता है कि बहुत मॉइस्ट रहता है cake. काफ़ी दिनों तक भी अगर cake पड़ा रहे तो cake का जो स्पॉन्ज है वो उसी तरह ही सुपर सॉफ्ट रहता है। लेकिन क्वांटिटी बड़ी मैटर करती है किसी भी चीज़ की बेकिंग में। तो यहाँ पर मैंने ऑयल ऐड कर दिया वन थर्ड कप और अच्छे से मिक्स कर लिया। और मिक्स करने के बाद हल्के हाथों से फोल्ड करना है। ओवर मिक्स ना हो तो हार्ड हो जाएगा अगर वो ओवर मिक्स हुआ तो। तो मैंने मोल्ड में ऐड कर दिया इसको, ठीक है। और उसके बाद जो है ना हम इसे दो से तीन बार अच्छे से टैप करेंगे। ये मैंने नाइन बाई नाइन का मोल्ड लिया था, ठीक है। और इसके बाद प्री हीट पतीले में हम इसे बेक कर लेंगे। बेकिंग टाइमिंग थर्टी फाइव से फोर्टी मिनट या ट्वेंटी फाइव से थर्टी मिनट। दम वाली आंच से थोड़ी सी ज़्यादा आंच होगी, मतलब इतनी आंच होगी कि हल्की सी पतीले को टच हो रही होगी। अगर बर्नर बहुत बड़ा है तो पतीला हाइट में ज़्यादा होगा, तो बर्नर को टच ना भी हो। ये देखें पतीला बिल्कुल ना साथ में लगा हुआ है, मैं लाइट ऑफ करके भी दिखा रही हूँ कि इतनी फ्लेम पर मैंने इसे रखा था। तो ये तकरीबन 35 से 38 मिनट में जो है ना ये बेक हो गया था। तो इतनी आंच पे हमने रख दिया था और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त जो है ना हमारा स्पॉन्ज जो है ना cake बेक हो गया था, vanilla cake. और जब वो प्रॉपर ठंडा हो जाएगा ना आपने तब अनमोल्ड करना है। तो मैंने जो है ना इसे गरम गरम में अनमोल्ड किया, जिसकी वजह से ऊपर से हल्की सी लेयर आ गई। और जो ऊपर लेयर नज़र आ रही ना ये मैदे की वजह से होती है, जो मैदा हमने डस्ट किया था। तो ऊपर की लेयर को आप कट भी कर दो, चाहो तो इस तरीके से रिमूव भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ, माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह कितना अच्छा जाल आया है इसके अंदर और बहुत ज़बरदस्त जो है ना हमारा vanilla Sponge बन गया है। vanilla Sponge जब बनाएंगे इसे कटिंग करने के बाद आपने एक डेढ़ घंटे के लिए किसी चीज़ से कवर करके रख देना होगा ताकि अच्छा सा जो गर्माइश सारी निकल जाए। उसके बाद हम क्रीम वर्क करते हैं हमेशा, वरना इसको रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा ना दस मिनट बाद, तो आपने शॉपर में डालकर इसको फ्रिज में रख देना है तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए, ताकि बहुत अच्छा सा कूल हो जाए, ठंडा हो जाए। यहाँ पर क्रीम ऐड किया है वन का प्लस टू tble spoon मैंने क्रीम लिया है, विप्ड क्रीम लिया है और इसको अच्छे तरीके से जो है ना हम बीट कर लेंगे। इतना बीट करेंगे ताकि स्टिफ पीक तक आ जाए। चीनी कोई भी फ्लेवर ऐड नहीं करना क्योंकि मीठी है क्रीम। दूसरा ये देखिए बाउल जो है, मैंने बाउल को और जो इलेक्ट्रिक बीटर के विस्क थे ना, इन दोनों को फ्रीज़र में रख दिया था क्रीम क्रीम के साथ ही। तो क्रीम जब भी आपने यूज़ करनी है उसके अंदर क्रिस्टल ना हो, एक घंटा पहले फ्रीज़र से निकाल के फ्रिज में रख दें क्रीम को ताकि उसके अंदर क्रिस्टल ना हो। ये सारे पॉइंट्स छोटे छोटे नोट किया करें। अगर आपको फिर नहीं समझ आ रही है तो फिर भी आप लोग आ, मेरी डिटेल वीडियो है जो मैंने क्रीम पे बनाई है वो भी आप लोग चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। तो माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह कितना ज़बरदस्त ऐसा ही फ्लेवर, ऐसा ही टेस्ट आएगा आप लोगों का भी जैसे बेकरी का cake होता है, बल्कि उससे भी बहुत ज़बरदस्त। तो यहाँ पर हमने क्या करना है, जब pinaple cake बनाएंगे ना तो पाइनएप्पल का टिन लेना है। जो पाइनएप्पल का हमारे पास जूस होगा ना, हमने मैंने उस हाफ़ कप निकला था ना जूस, तो मैंने उसके अंदर थोड़ा सा फोर tble spoon तक पानी ऐड किया और उसी से सोक किया। अच्छा, बेकरी वाले ना थोड़ा सा ज़्यादा सोक करते हैं, चाहे वो सिंपल पानी से करें, सिंपल दूध से सोक करें या किसी भी चीज़ से, तो सोक थोड़ा सा ज़्यादा कर लेते हैं, ठीक है। इससे मॉइस्चर रहता है अंदर और इसके अंदर ऑयल भी है ना, इसकी वजह से सॉफ्ट भी रहेगा, मॉइस्चर भी इसके अंदर रहेगा, सॉफ्ट भी रहेगा। थोड़ी सी क्रीम लगाई, जब भी आपने पाइनएप्पल लगाने हैं तो थोड़ी सी क्रीम ऐड करके इसको इस तरह से प्रेस ज़रूर कर देना है ताकि पाइनएप्पल एडजस्ट हो जाए। उसके बाद दूसरी लेयर रखनी है। दूसरी लेयर रखने के बाद अगेन पाइनएप्पल वाले हमने जूस से सोक करना है और अच्छा वाला सोक करना है। और उसके बाद अगेन थोड़ी सी हमने क्रीम लगा देनी है और साइड से अच्छे तरीके से हम लोगों ने इसको क्रीम को सेट कर देना है। इस तरीके से बहुत अच्छे से साइड्स पे भी ये वन का प्लस फोर tble spoon तक जो है ना, अगर आपने डेकोरेशन करनी है तो आप डेढ़ कप तक क्रीम ले सकते हैं। क्रीम अच्छे से बीट होगी ना तो वो कम क्वांटिटी में लगती है, वो सही बीट ना ना हो तो वो ज़्यादा क्वांटिटी में लग जाती है। तो हम पैलेट नाइफ से इसको स्मूथ कर लेंगे ऊपर की सर्विस और इस तरीके से हमने जो है साइड से बिल्कुल नीट कर लेना है और हमारा cake बिल्कुल जो है ना रेडी है। अब हम इसकी डेकोरेशन करेंगे। इस टाइम पे आप तकरीबन दस मिनट के लिए फ्रीज़र में भी रख सकते हैं ताकि क्रीम सेट हो जाए।
अच्छा, यहाँ पर मैंने ले लिया है one and half table spoon glaze, ठीक है, और उसके अंदर मैं फ्यू ड्रॉप्स जो है ना रेड कलर के ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे कोई सा भी आप रेड कलर ले सकते हैं, उसको मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद जो है ना मैं ऊपर किसी भी बॉटल वगैरह में डाल दूँगी ताकि ईज़िली पोर कर सके ना। आप लोग पाइपिंग बैग में भी ऐड कर सकते हो। तो इसके बाद जो है मैंने क्रीम ले ली, क्रीम में थोड़ा सा मैंने रेड कलर ही ऐड किया ताकि हल्का सा पिंकिश और पीची सा कलर आ जाए। बहुत ज़्यादा कलर ना ऐड करना पड़े इसलिए मैंने रेड कलर ही ऐड किया है, उससे हल्का सा ना लाइट पिंक कलर आ जाता है। तो पाइपिंग बैग के अंदर हमने क्रीम को फिल कर लिया और यहाँ पे मैंने वन एम नोज़ल का यूज़ किया है। वन एम नोज़ल बहुत ज़्यादा जो है ना यूज़ होती है और बहुत अच्छे फ्लावर्स बनते हैं। तो यहाँ पे डेकोरेशन आपके अपने ऊपर है, आप किसी तरह भी इसको डेकोरेट कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत मज़े का बनता है। और जो बड़ा बड़ा सा आपको cake लग रहा है ना, ये इसलिए लग रहा है कि मैंने पैन साइज़ थोड़ा बड़ा लिया था, मतलब हाइटेड में cake थोड़े छोटे लगते हैं लेकिन इसका पैन साइज़ ज़रा बड़ा है, ठीक है, तो उसकी वजह से cake हमें बड़ा लग रहा है। तो यहाँ पर जो है मैं फ्लावर बना रही हूँ और इस तरीके से वन एम नोज़ल से बहुत ही ज़बरदस्त से जो फ्लावर बन जाएंगे। और ये माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप लेयर्स में क्रीम ज़्यादा लगाएंगे तो हाइटेड में भी cake बन जाता है। बेकरीज़ वाले क्या करते हैं कि क्रीम ज़्यादा लगाते हैं, उनका स्पंज बहुत थोड़ा सा होता है अंदर से, आपने देखा होगा क्रीम बहुत मोटी सी लेयर होती है, तो उसकी वजह से भी वो हाइटेड में आ जाता है। जो पाइनएप्पल रखे हुए थे वो पाइनएप्पल लगा दिए, चेरी मेरे पास अभी नहीं थी तो मैंने इसी तरीके से लगा के सेट कर दिया। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। Thanks for watching.